Hello friends, क्या आपको पता है कि दुनिया का सबसे महँगा Mobile Phone कौन सा है, जिसकी कीमत 48.5 मिलियन डॉलर है, यानी भारतीय रुपए में लगभग तीन सौ पैंसठ करोड़ है। क्या आपको यह भी पता है कि दुनिया की सबसे महँगी Coffee कौन सी है और उसकी प्रोडक्शन की प्रक्रिया कितनी घिनौनी है? अगर आप लोग इसके बारे में और डिटेल में जानना चाहते हैं तो इस Video को एंड तक अवश्य देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का एपिसोड। फैक्ट नंबर 10, कोका कोला, जिसे हम कोक के नाम से बेहतर जानते हैं, दुनिया में सबसे अधिक पॉपुलर सॉफ्ट ड्रिंक्स ब्रांडों में से एक है। हाँ, वही जिसे अभी आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं। वैसे तो कोका कोला अनौपचारिक रूप से दुनिया के हर देश में उपलब्ध है, परंतु क्या आपको पता है कि दुनिया के दो देश ऐसे भी हैं जहां कोका कोला नहीं मिलता है? जी हाँ, कोका कोला वहां पे नहीं बिकता है। Coke is banned in these countries. वो दो देश हैं north korea एंड Cuba. इसके पीछे जो मुख्य कारण है, इन दो देशों का America के साथ अच्छे पॉलिटिकल रिलेशन नहीं होना है, क्योंकि कोका कोला American प्रोडक्ट है। That is why North Korea and Cuba, they are not selling Coca Cola, any Coca Cola product. क्या आपको यह भी पता है कि कोका कोला यानी कोक का बेस्ट टेस्ट आप सिर्फ mcdonalds में ही पा सकते हैं? उसका एक कारण यह है कि mcdonalds में कोक सिरप की जो डिलीवरी होती है वो स्टेनलेस स्टील कंटेनर्स में होती है, क्योंकि स्टेनलेस स्टील प्लास्टिक की थैलियों से बेहतर सोडा बेस्ड सिरप को सुरक्षित रखता है। फैक्ट नंबर 9, क्या आपको पता है कि Pluto प्लैनेट का नाम 1930 में इंग्लैंड की 11th क्लास की एक बच्ची ने रखा था? जी हाँ, Pluto का नाम ऑक्सफोर्ड स्कूल ऑफ लंदन में पढ़ने वाली 11th की छात्रा वेनेशिया बर्नी ने रखा था। इस बच्ची ने कहा था कि Rome में अंधेरे के देवता को Pluto कहते हैं और इस ग्रह पर भी हमेशा अंधेरा रहता है, इसलिए इसका नाम Pluto रखा जाए। हालांकि अब यह प्लैनेट्स के लिस्ट से बाहर हो गया है। फैक्ट नंबर 8, क्या आप जानते हैं कि प्राचीन काल में यानी पुराने जमाने में जो नाई होता है वो छोटे-मोटे सर्जन का भी काम करता था। वो छोटे-मोटे ऑपरेशन के लिए जाने जाते थे, जैसे छोटे-मोटे घाव में चीरा लगा देना, किसी के हिलते हुए दांत को एक विशेष चिमटे द्वारा निकाल देना। भारत के सुदूर गांवों में तो आज भी कहीं-कहीं यह देखने को मिल जाता है, क्योंकि नाई हमारे समाज में एक ऐसा व्यक्ति होता है जिसके संबंध लोगों से अच्छे ही होते हैं। उसके पास कुछ विशेष प्रकार के औजार होते हैं, जैसे स्तूरा, जिसके मदद से वो इन छोटे-मोटे घावों का ऑपरेशन कर दिया करता था। फैक्ट नंबर 7, वैसे तो भारत नदियों का देश है और भारत के करीब करीब सभी बड़े शहर भी नदियों के किनारे बसे हैं, जैसे गंगा, यमुना, गोदावरी, नर्मदा इत्यादि। परंतु आज के समय में इन सभी नदियों को हम मानवों ने प्रदूषित कर दिया है। तो क्या भारत में ऐसी कोई भी नदी नहीं है जिसे भारत के सबसे स्वच्छ नदी होने का गौरव प्राप्त हो? जी हाँ, है ना। हमारे देश के सबसे ब्यूटीफुल नॉर्थ ईस्ट रीजन के मेघालय राज्य में एक नदी है, उमंगोट नदी, जिसको भारत की सबसे साफ नदी माना जाता है। उमंगोट नदी दावकी टाउन के पास है। दावकी बेसिकली एक विलेज टाउन है जिसकी आबादी लगभग ढाई हजार है, जिसे एशिया का सबसे स्वच्छ गांव कहा जाता है। गांव में करीब 450 घर हैं और सभी मिलकर इस नदी की साफ सफाई करते हैं। सबसे खास बात यह है कि इस नदी में गंदगी फैलाने पर लोगों से पाँच हजार रुपये तक का जुर्माना वसूला जाता है। फैक्ट नंबर सिक्स, क्या आपको पता है कि अफ्रीका के नाम्बिया में एक ऐसी जगह है जहां अटलांटिक महासागर यहां के वेस्ट कोस्ट रेगिस्तान से मिलता है? नाम्बिया का यह तटीय रेगिस्तान अफ्रीका के अटलांटिक तट के साथ दक्षिण पश्चिम की ओर स्थित है। इस रेगिस्तान के ऊंचे ऊंचे रेत के टीले पूरी दुनिया में सबसे बड़े रेत के टीले हैं और वह स्थान जहां रेगिस्तान समुद्र से मिलता है, यह यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज का मेन अट्रैक्शन है। कहते हैं कि यह दुनिया का सबसे पुराना रेगिस्तान है जो करीब साढ़े पाँच करोड़ साल से भी ज्यादा पुराना है। फैक्ट नंबर फाइव, क्या आपको पता है कि हमारे दिमाग में इतनी बिजली होती है कि उससे एक बल्ब जल सकता है? आपके मस्तिष्क में लगभग 100 बिलियन माइक्रोस्कोपिक कोशिकाएं यानी सेल्स होती हैं, जिन्हें विज्ञान की भाषा में न्यूरॉन्स कहा जाता है। और इन सभी न्यूरॉन्स को यदि हम गिनने की कोशिश करें तो इसमें आपको 3000 से अधिक साल लग जाएंगे। Well, we don't need to count these neurons, but we need to know the fact कि ये सभी न्यूरॉन्स मिलकर इलेक्ट्रिसिटी पैदा करते हैं, और जबकि एक सिंगल न्यूरॉन केवल थोड़ी मात्रा में बिजली उत्पन्न कर सकता है, यदि आपके सभी न्यूरॉन्स मिलकर एक साथ बिजली उत्पन्न करें तो एक कम वॉट वाले बल्ब को बिजली देने के लिए पर्याप्त हैं। जल गया ना दिमाग की बत्ती। फैक्ट नंबर फोर, क्या आप जानते हैं इंडोनेशिया दुनिया का एक ऐसा देश है जहां पर दुनिया के सबसे छोटे यानी बौने लोग रहते हैं, जहां लोगों की एवरेज हाइट लगभग पाँच फीट दो इंच होती है। जी हाँ, एक एवरेज एडल्ट का जो हाइट होता है, जो लंबाई होती है, वो पाँच फीट दो इंच होती है। वहीं दुनिया के सबसे लंबे लोग नीदरलैंड में रहते हैं, जहां एवरेज अडल्ट की ऊंचाई सिक्स फीट है। फैक्ट नंबर थ्री, आपको तो पता ही होगा कि पूरे विश्व में पानी की कितनी किल्लत है। जी हाँ, पानी की कितनी ज़्यादा कमी है। लेकिन क्या आपको पता है कि आखिर वो कौन सा देश है जहां दुनिया में सबसे ज़्यादा पीने लायक पानी है? अगर नहीं तो हम आपको बता दें कि इस देश का नाम ब्राज़ील है, जहां रिन्यूएबल वाटर रिसोर्सेज यानी नवीनीकरण जल संसाधनों की उच्चतम मात्रा है, जो कुल 8233 घन किलोमीटर है, which is a total of 8233 cubic kilometers। मैं आपको एक चार्ट के माध्यम से बताता हूं कि वो कौन-कौन से देश हैं जो भारत से अच्छे स्थिति में हैं फ्रेश वाटर रिसोर्सेज के मामले में। अभी आपके स्क्रीन पर एक चार्ट आ रहा है, आप उसमें देख सकते हैं कि कुछ कंट्रीज हैं। मैंने 10 कंट्रीज का यहाँ पे एग्जाम्पल लिया है। नंबर वन पे ब्राज़ील है, जहाँ सबसे अधिक फ्रेश वाटर अवेलेबल है 8233 क्यूबिक किलोमीटर्स में। दूसरे नंबर पर रशिया है, फिर यूनाइटेड स्टेट, और ऐसे करते करते भारत का स्थान दसवां है, इंडिया का टेंथ प्लेस है, और भारत में ओनली 1911 क्यूबिक किलोमीटर्स वाटर ही अवेलेबल है। यानी कि आने वाले कुछ ही सालों में भारत में पीने योग्य पानी की बहुत ही ज़्यादा कमी होने वाली है। सो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों से यह अपील करता हूं कि पानी अनमोल है, इसे जरूर बचाएं। फैक्ट नंबर टू, क्या आपको पता है कि दुनिया की सबसे महंगी Coffee कौन सी है और वह Coffee कितनी महंगी बिकती है? तो चलिए हम आपको बताते हैं। अब जो हम आपको बताने जा रहे हैं शायद उस पर आपको यकीन ना हो, यह भी हो सकता है यह जानकर आपको घृणा भी हो जाए, पर यह सत्य है। दुनिया की सबसे Expensive Coffee, जिसको Kopi Luwak कहते हैं, इस Coffee को इंडोनेशियन सीवेट प्रजाति की बिल्लियों के पुट्टी से, जी हाँ सही सुना आपने, उसके मल से बनाया जाता है। छी छी छी, ओ शिट, डिस्गस्टिंग, सो डिस्गस्टिंग।
पर यह सत्य है दोस्तों। जी हाँ, सही सुना आपने। इस Coffee को बिल्लियों के पूप से ही तैयार किया जाता है। इसके लिए करते क्या हैं कि पहले Coffee चेरी को, यानी Coffee के फ्रूट को सीवेट बिल्लियों को खिलाया जाता है। फिर आंशिक पाचन क्रिया के बाद बिल्ली जो पोट्टी करती है, यानी शौच करती है, उसमें से Coffee बीन्स को चूना जाता है। उसको सुखाने के बाद उसमें से Coffee बीन्स को चुन लेते हैं। फिर उस बीन्स को फर्मेंट किया जाता है और हो गया रेडी दुनिया के सबसे महंगी Coffee, जिसे पैंतालीस हजार रुपए किलो तक बेचा जाता है। रेस्टोरेंट Coffee शॉप्स पर तो तीन हजार से चार हजार रुपए प्रति मग तक बिकता है। है ना दुनिया अजब गजब। आज का आखिरी और most exciting facts, fact number one सुनने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन किया हुआ है तो आपका धन्यवाद, और यदि आपने नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें। फैक्ट नंबर वन, क्या आपको पता है कि दुनिया का सबसे महंगा Mobile Phone कौन सा है? दुनिया का सबसे महंगा mobile phone Falcon Supernova iPhone 6 pink diamond है। यही वो फोन है Falcon Supernova iPhone 6 pink diamond, जिसकी कीमत बाजार में 48.5 मिलियन डॉलर है, यानी भारतीय रुपये में तकरीबन 365 करोड़ है। अब तक बनाए गए जितने भी स्मार्टफोन्स के वेरिएंट्स आए हैं उनमें फाल्कन सुपरनोवा iPhone 6 को सबसे इंटरेस्टिंग संस्करण के रूप में माना जाता है। उस समय 2004 में फाल्कन सुपरनोवा iPhone 6 की बहुत लिमिटेड यूनिट्स बनाई गई थी और वाकई में फाल्कन सुपरनोवा iPhone 6 एक अनोखा फोन है जिसकी फुल बॉडी प्लैटिनम और 24 कैरेट्स गोल्ड से बनाया गया है और वर्ल्ड के इस सबसे महंगे फोन के बैक पर, यानी पिछले हिस्से पर, एक big pink diamond piece fit किया हुआ है। इस फोन के लगे उस गुलाबी हीरे का सबसे रेयर माना जाता है, यानी इस फोन के ऊपर जो डायमंड, पिंक डायमंड लगा हुआ है उसको सबसे रेयर डायमंड मानते हैं, जिसकी वजह से इस फोन की इतनी ऊंची कीमत 48.5 मिलियन डॉलर्स मिलता है, यानी तीन पैंसठ करोड़ रुपए इसकी कीमत because of that pink diamond. ये प्लैटिनम कोटेड फ़ोन है, जिसके वजह से ये यूज़र फ्रेंडली भी है और इसके यूज़र की सूचना या डेटा को सुरक्षित रखता है। इस फ़ोन का एक और फीचर ये है कि यह हैकिंग प्रिवेंशन टेक्नोलॉजी की सुविधा देता है, यानी इस फ़ोन को हैक करना इतना आसान नहीं है। इसे कहते हैं ऊंचे लोग ऊंची पसंद। आज के लिए बस इतना ही। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा और कमेंट करके हमें अपनी राय जरूर बताइएगा। अगर ऐसे ही अमेजिंग फैक्ट्स का और भी वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी के आइकन को दबा देना। मिलते हैं अगले वीडियो में आपके लिए कुछ खास लेकर। Thanks for watching. नमस्कार।